चोपड़ा हैं जो किसी यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हरदे की स्वागत करता हूँ मेरे पैरे बच्चों जैसा कि आपको मालूम है नी 22 का एक्जाम 17 जुलाई 22 को है और इसमें अभी 20 डे से भी कम का समय बचा है मैं सुच रहा हूँ कि आपकी प्रिप्रेशन इसमें अच्छी चल रही होगी मैंने आपको ये बताने के लिए ये वीडियो तैयार किया है कि आपको जो आपके स्टेडी हावर्स हैं उनमें 2 हावर्स की बढ़ोत्री इन 20 डेज के लिए करनी चीए कहने का मतलब ये है कि अगर आप अभी 13 हावर्स की स्टेडी कर रहे हैं डेली तो आप इसे बढ़ा कर 15 हावर्स कर दीजे अगर आप आलड़ी 14 हावर्स की स्टेडी कर रहे हैं तो इसको 16 हावर्स कर दीजे मैं इस बात को मानता हूँ कि कहना आसान है मगर करना बड़ा ही मुश्किल होता है मगर ये तो आपको सिरफ 20 डेज के लिए ही तो करना है उसके बाद तो आपकी लाइब सेट है उसके बाद तो आपको इस हद तक परिशान नहीं होना पड़ेगा आपकी पूरी लाइफ इन 20 डेज पर डिपेंट करती है कि आप इस में कितनी मेनत करते हैं इस में तक सेलेबस सभी स्टूडेंट ने कवर कर लिया होगा और अभी इन 20 डेज में आपको रिविजन भी करना है सासा टेस्ट प्रक्टिस भी करनी है मैं पिछले कई सालों से देखता आया हूँ कि जिन जिन स्टूडेंट ने इन 20 डेज में मेनत की है उनका स्टूडेंट अवस्य हुआ है मेरा एक्सपिरियंस ये कह रहा है कि इस समय मैं कुछ स्टूडेंट से ये मान कर स्टूडी कम कर रहे हैं कुछ स्टूडेंट ऐसा मान कर स्टूडी कम करते हैं कि मेरा तो selection नहीं होगा इस बार क्योंकि मेरी तो preparation ठीक से हुई नहीं है मेरे को test में marks भी कमा रहे हैं ऐसा कुछ students सोच लेते हैं और कुछ students ऐसे भी होते हैं जिनको और confidence हो जाता है कि मैंने तो सब कुछ पढ़ लिया है मेरे तो test भी अच्छे हो रहे हैं test में marks भी अच्छे आ रहे हैं मेरा तो selection sure है मगर इसी बीच वो student मोके का फाइदा उठा जाते हैं जो इस समय बचे हुए समय में महनत करते हैं तो आईए मैं आपको एक हकीगत से रूबरू करवाता हूं आपने कभी एक 4G की life देखे होगी वो सिरफ 5 hours ही सोता है बाकी 19 hours मसीन की तरह ही चलता है आप ये बातें आपके दोस्ति या रिस्तेदार से भी पूछ सकते हैं जो फोज में नोकरी कर रहा है इस कड़ी धूप में उसकी duty की आप कलपना कर सकते हैं वो इतना तयाग क्यों करता है वो इतना तयाग इसलिए करता है कि उसके परिवार का future bright हो सके उसके परिवार की हर जरुरत पूरी हो सके क्योंकि उसके उपर उमीद लगाए उसका पूरा परिवार है जो उसी पर निर्भर है वो इतनी मेहनत करता है अपने उस परिवार की उमीदूं को पूरा करने के लिए उसी तरह आपके परिवार की भी आपके उपर उमीदे हैं क्या आपको उन उमीदूं को पूरा नहीं करना जी एक फोजी जो आप जैसा ही इनसान है इतनी प्रेसानी जहल कर अपने परिवार की उमीदूं को पूरा करता है तो आपके पास तो काफी सारी फैसलिटी है आपके माता-पिता ने आपको वो फैसलिटी दे रखी है जिसका वो खुद आपके लिए परित्याद कर चुके हैं आपके पेरेंट्स को आपसे उमीदे हैं आपके भाई बहन को आपसे उमिदे हैं, क्या आपको उनकी उमिदूं को पूरा करने के लिए महनत नहीं करनी चीए, मैं तो सोचता हूँ आपको ज़रूर महनत करनी चीए और अभी महनत तो सरफ 20 डेस कम समय के लिए ही तो करना है, आप इस समय रेजल्ट के बारे में कुछ भी मत सोचो जो भी जो अभी हो रहा है उसको बहतर बनाने की कोशिस करो और जब कोई भी इनसान उसके परिणाम की परवा ने करते हुए बहतर बनाने की कोशिस करता है तो वो 100% सफल होता है मैंने तो सक्सेस होते देखा है मेरे पास ऐसे हर साल के बहुत सारे एक्जामपल है मैं आपका ज़्यादा समय ने लेते हुए वीडियो के अंत में यही आपको एक सला दूँगा कि इतनी मेहनत करो ताकि उसका परिणाम बोले कि आखिर आपने मेहनत की है मेहनत करने से कोई दुबला पतला नहीं होता है बलकि और निखर जाता है सही समय पर की गई मेहनत ही सरानी होती है आपके पास मेहनत के लिए अभी समय है मेहनत करो आप अवस्स सफल होंगे बेस्ट ओप लग